इससे पहले वाली क्लास में हमने पढ़ा था हैज़प के बारे में। हैज़प क्या होता है? हैज़प के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है Food safety hazard जानना, किस तरीके से खाना बेकार होता है। हैज़प में सिखाया जाता है कि हम किस तरीके से खाने को ख़राब करने से रोक सकते हैं कि खाना ख़राब ना हो। तो खाना किस तरीके से ख़राब होता है वो उसको बोला जाता है Food safety hazard, यानी कि किस तरीके से खाना ख़राब होता है। तो खाना तीन तरीके से ख़राब होता है। ये होता है सबसे पहले बायोलॉजिकल, उसके बाद होता है केमिकल, ठीक है, और ये फिज़िकल। ये तीन तरीके से खाना ख़राब होता है, ठीक है। और इस पूरे प्रोसीजर को बोला जाता है Food safety hazard, यानी कि जो खाने की सेफ्टी है, खतरे से हमें कैसे बचाना है खाना, ठीक है, उसको Food safety hazard बोलते हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या आता है? इसमें सबसे पहले बायोलॉजिकल आता है। तो बायोलॉजिकल पढ़ते हैं और इन दो चीज़ों को सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहला है बायोलॉजिकल और उसके बाद है केमिकल। ये दोनों दरअसल काफ़ी इजी है इनको जानना। बायोलॉजिकल जो होता है वो खाने को अंदर से ख़राब करता है और केमिकली जो होता है ये खाने को बाहर से ख़राब करता है, फिर अंदर तक ख़राब करता चला जाता है, ठीक है। इसका मतलब हो गया कि ये अंदर से खाने को ख़राब करता है और ये करता है बाहर से, ठीक है। फिजिकली के बारे में हम बाद में डिस्कस करते हैं, पहले ये पढ़ लेते हैं। अब देखिए बायोलॉजिकली होता क्या है। बायोलॉजिकली होता है जो चीज़ अंदर ही उसके पैदा होनी चालू हो जाए, यानी कि जैसे आपने कोई वेजिटेबल ली, यानी कि आप देख लीजिए आपने एक कुकुम्बर लिया, खीरा, ठीक है, वो पाँच दिन तक ठीक रहेगा, छः दिन तक ठीक रहेगा, फिर उसके अंदर क्या होगा, वायरस बनने चालू हो जाएंगे, बैक्टीरियाज बनने चालू हो जाते हैं, है ना। तो ये वही चीज़ है, बैक्टीरिया और वायरस जब खाने के अंदर बनने चालू हो जाते हैं, खाने को फिर बेकार करना चालू कर देते हैं। वो किस चीज़ पर डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है टेम्परेचर पर, ठीक है, वो डिपेंड करता है उसके सेल्फ लाइफ पर कि वो कितने दिन बाद ख़राब हो जाता है। वो हर खाने पर अलग-अलग डिपेंड करता है, ठीक है। कोई भी चीज़ आप बना रहे हैं तो उसका एक अलग सेल्फ लाइफ होती है कि कितने टाइम तक आ, सही रहेगा और कितने टेम्परेचर पर उसको रखना है। वो फूड स्टैंडर्ड में आता है, वो मैं आगे क्लास में बताऊंगा आपको। तो खाना अंदर से ख़राब क्या कर रहा है? बैक्टीरिया कर रहा है, ठीक है, और एक वायरस, ठीक है, ये ख़राब कर रहे हैं। दूसरा क्या खराब ख़राब कर रहा है? दूसरा कर रहा है पैरासाइट्स। पैरासाइट्स क्या होते हैं? पैरासाइट्स होते हैं जब कोई चीज़ सड़ने लग जाती है। जैसे आपने एक एप्पल लिया, ठीक है, उस एप्पल पे अगर आप देखें तो कुछ दिन बाद वो एप्पल सड़ना चालू हो जाएगा। अब वो सड़ेगा तो उसमें छोटे-छोटे से कीड़े हो जाएंगे। जो छोटे-छोटे से कीड़े हो जाते हैं ये इसको खाना चालू कर देते हैं, सड़े हुए एप्पल को।
अब ये एप्पल सड़ जाएगा, इसके अंदर जो कीड़े हो जाएंगे उसको बोला जाएगा पैरासाइट्स, यानी कि परजीवी। इनको परजीवी बोला जाता है, जो छोटे छोटे से कीड़े हो जाते हैं, ठीक है। और ये बायोलॉजिकली होते हैं, यानी कि नेचुरली है कि होंगे ही, कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। ये पैरासाइट्स हो गए। इसके बाद होता है मोल्ड्स। मोल्ड्स का मतलब होता है फंगस, यानी कि आपने अगर देखा होगा कि आप कोई भी चीज़ रख रहे हैं, जैसे आपने एक एप्पल रखा, कुछ टाइम बाद उस पर फंगस लगनी चालू हो गई, वो सफ़ेद सा दिखना चालू हो जाता है ऊपर से, है ना। तो जो वाइट सी जो होती है ना वो उसके ऊपर, उसको बोला जाता है फंगस। अब जो मशरूम होता है, ये जैसे कोई मशरूम आप कोई खाते हैं तो मशरूम जो होता है वो भी एक तरीके का फंगस ही होता है, लेकिन ये ईटेबल होता है, इसको आप खा सकते हैं। उसी तरीके से वायरस और जो बैक्टीरियाज होते हैं इनमें भी वैरायटीज़ होती हैं। आपने बैक्टीरिया देखा होगा, दूध के अंदर भी एक बैक्टीरिया होता है। जब दही बनाते हैं तो उस बैक्टीरिया को बढ़ा दिया जाता है और उस बैक्टीरिया से दही बननी चालू हो जाती है। अगर बैक्टीरिया ज़्यादा डाल देंगे तो वो फिर हार्मफुल हो जाती है, ठीक है, और कम क्वांटिटी में डालेंगे तो दूध से दही बन जाती है, है ना। तो बैक्टीरियाज अच्छे भी होते हैं, बेकार भी होते हैं, खाने को ख़राब भी करते हैं और कुछ खाने के न्यूट्रिशंस को बढ़ा भी देते हैं। इसके बारे में मैं अलग बताऊंगा एक दूसरी क्लास के लिए, क्योंकि काफ़ी लंबा टॉपिक है ये, ठीक है। अब आपने समझ लिया बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट्स और मोल्ड्स। मोल्ड्स किसी भी तरीके का जो फंगस होता है, फंगस की काफ़ी वेराइटीज़ होती हैं। अब मशरूम जो होता है ये भी एक तरीके का फंगस ही है, लेकिन ये ईटेबल है, इसको खा सकते हैं। कुछ मशरूम ऐसे होते हैं जिसको नहीं खा सकते, है ना। तो हर तरीके के फंगस होते हैं। तो बायोलॉजिकली हमने समझ लिया कि किस तरीके से खाने को ख़राब करते हैं बायोलॉजिकली। इसके बाद हम आते हैं केमिकली पे। केमिकल में सबसे पहले क्या है, पेस्टिसाइड्स। पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं? जब आपने देखा होगा कि कहीं पर ज़्यादा कीड़े मकोड़े हो जाते हैं तो इस तरीके से हम किसी को बुलाते हैं जो दवाई डाल करके जाता है, है ना, और वो दवाई डालता है और कीड़े मकोड़े जितने होते हैं वो मर जाते हैं। अब कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ पर खाना रखा हुआ है, आपने दवाई डाल दी और वो खाना भी उससे ख़राब हो गया, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक फ़िश रखी है और आपने उसके पास में ही दवाई डाल दी, है ना, तो क्या होगा, ये जो दवाई होगी, जो इसकी हमने दवाई डाली है, ये फ़िश को बेकार करना चालू कर देगी, ये फ़िश बेकार हो जाएगी। और अगर इसको कोई भी खाएगा तो उसको फूड पॉइजनिंग भी हो सकती है, वो मर भी सकता है अगर ज़्यादा ख़राब हो गई तो ये, है ना। केमिकली hazard जो होती है उसका ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी होता है, बिकॉज़ Chemical hazard से इंसान मर भी सकता है। ये इतना ज़्यादा फूड को कंटेमिनेट कर देती है, ख़राब कर देती है, है ना। तो केमिकली हैज़ार्ड हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पढ़ना। दूसरा, ये तो हमने पढ़ लिया, उसके बाद है प्रोसेसिंग केमिकल्स। अब जो केमिकल्स होते हैं, अब एक सोप देख लीजिए, यानी कि कोई साबुन रखी हुई है, ठीक है। अब वहाँ पर कोई बर्तन मांजने वाला है, वो साबुन से उसको साफ़ कर रहा है, वहीं पर चिकन रखा हुआ, वहीं पर फ़िश रखी हुई है और उस पर वो साबुन लग गई है, यानी कि कुछ भी साबुन का टुकड़ा या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जिससे आप बर्तन साफ़ करते हो, वो ब्लीच हो सकती है, वो सर्फ हो सकता है, कुछ भी ऐसा हो सकता है जो बर्तन को साफ़ करने के लिए यूज़ में लिया जाता है, वो चीज़ खाने के संपर्क में आ गई है और आपका खाना ख़राब कर रही है, है ना। तो वो एक तरीके का केमिकल ही है जो आपके खाने को फिर ख़राब कर रहा है, उसको हम बोलते हैं प्रोसेसिंग केमिकल्स। यानी कि जो आप आ, किसी चीज़ को साफ़ करने के लिए या फिर किसी चीज़ को आप मेंटेन करने के लिए केमिकल यूज़ करते हैं, उस केमिकल को खाने के संपर्क में मत रखिए, यानी कि उसके पास भी मत रखिए। हो सकता है कि वो चीज़ लीक हो जाए और उससे फिर खाना ख़राब हो जाए। उसके बाद ड्रग्स आती हैं। ड्रग्स दरअसल लोगों को लगता है कि नशा करने की चीज़ होती है, नहीं, ड्रग्स दरअसल हैबिचुअल चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है, या फिर जो चीज़ हैबिट में आ जाती हैं, जो चीज़ आपको ठीक करती हैं या फिर किसी तरीके की मेडिसिन कंडीशंस में आती हैं, वो कैटेगरी आ जाती है ड्रग्स में, ठीक है। जैसे मेडिसिन्स हो गई, ठीक है, किसी तरह का सिरप हो गया, तो ऐसी चीज़ें भी आपको खाने के पास में नहीं रखनी होती हैं। इसके पीछे का फैक्ट क्या होता है, कोई भी मेडिसिन है, अगर आपने कोई मेडिसिन ली, ठीक है, आपने ये ऐसी कोई मेडिसिन खुली हुई आपने रख दी खाने के पास, वो खाने को कंटेमिनेट करेगी, उसको ख़राब करेगी। उसी तरीके से दूसरी लाइन पे हम आते हैं, ये है एलर्जेंस, यानी कि जिस चीज़ों से एलर्जी होती है वो खाना भी खाने के टच में नहीं रखा जाएगा, उसको भी सेपरेट रखा जाता है। एलर्जेंस के अंदर मशरूम भी आ सकता है, किसी तरह का केमिकल्स भी आ सकता है। अब आप सपोज़ कीजिए कि आपको मशरूम से एलर्जी है, ठीक है, मशरूम को फिर हमें थोड़ा सा अलग रखना होगा। ऐसी ही एलर्जन चीज़ें जो होती हैं वो आप अलग रखेंगे, खाने से टच में नहीं रखेंगे। कुछ चीज़ें हैं जो नेचुरली हैज़ार्ड करती हैं, यानी कि खाने को ख़राब करती हैं नेचुरली।
ठीक है, उसमें आ जाता है चिकन और फ़िश। जैसे आपने चिकन और फ़िश को एक साथ रख दिया तो वो एक दूसरे को कंटेमिनेट करती हैं, ख़राब कर देती हैं, इसीलिए चिकन और फ़िश को भी साथ में नहीं रखा जाता। और बहुत सारी वेजिटेबल हैं, जैसे मशरूम के साथ में आप बाकी वेजिटेबल नहीं रखेंगे, ठीक है, क्योंकि मशरूम जो होता है वो एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया खाने को ख़राब करना स्टार्ट कर देता है। और रेफ्रिजरेटर के अंदर स्टेप बाय स्टेप खाने को रखा जाता है। मैंने एक वीडियो इसके ऊपर पहले भी बनाई हुई है कि खाने में फ्रिज के अंदर किस तरीके से खाने को मेंटेन किया जाता है, कैसे रखा जाता है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। केमिकल हो गया, इसमें हम ये कर चुके हैं, ये भी कर चुके हैं। इसके बाद फिजिकल, Physical hazard दो तरीके के होते हैं, एक होता है नेचुरली, ठीक है, और एक होता है हैंडलिंग, यानी कि आपको हैंडल करने में प्रॉब्लम आई और आपके हैंडल करने की वजह से वो चीज़ ख़राब हुई। सबसे पहले नेचुरली पढ़ लेते हैं। नेचुरली क्या होता है, जो नेचुरली खाने के अंदर चीज़ें हैं उससे कैसे कंटेमिनेशन होती है, किस तरीके से हजार्ड होता है, यानी कि खतरा कैसे होता है खाने को। सबसे पहले आ गया बोन्स, ठीक है, ये बोन्स है। बोन्स से क्या होता है, अब बोन्स नेचुरली खाने के अंदर होती हैं, अगर कोई इंसान इसको खा लेता है बोन्स को, हड्डी से क्या होता है, हड्डी आपके स्टमक में जब जाती है तो ये इन्फेक्शन करती है, है ना, डाइजेस्ट नहीं हो पाती ठीक से, इसीलिए ये भी एक हैजार्ड मानी जाती है। इसके बाद दूसरा है पीट्स। पीट्स क्या होता है, पीट्स होता है जब खाने के अंदर काफ़ी समय तक जैसे खाना रखा हुआ है, ये एप्पल रखा हुआ है, तो इसमें कुछ टाइम बाद छोटे-छोटे से छेद हो जाते हैं, होल्स हो जाते हैं नेचुरली, तो इसको बोला जाता है पीट्स, ठीक है। दूसरा इसके बाद क्या है, इसके बाद है बग्स। बग्स क्या होता है, बग्स होते हैं उड़ने वाले छोटे मोटे जो कीड़े होते हैं उनको बोला जाता है बग्स। किसी भी तरीके के कीड़े हैं उनको बोला जाएगा बग्स, जैसे मक्खी, मच्छर, है ना, इस तरीके के कीड़े होते हैं, खाने के अंदर लग जाते हैं, तो उनको हम बग्स बोलते हैं। ये भी एक नेचुरली Physical hazard में आ जाता है, जो नेचुरली खाने के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। उसके बाद एक और Physical hazard होता है जिसको हम हैंडलिंग बोलते हैं। अब सबसे पहला एग्जाम्पल है इसमें ग्लास। अब ग्लास कैसे हैजार्ड हो सकता है, आप किसी रेस्टोरेंट में हो और आपने ग्लास में पानी दिया, ठीक है, इस तरीके का गिलास है, आपने उसमें पानी दिया, अब गिलास का कोई टुकड़ा जो है वो पानी के अंदर गिर गया और वो किसी ने पी लिया, तो उससे क्या होगा, फूड सॉरी स्टमक में इन्फेक्शन होगा और उससे उसको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है और काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं बिकॉज ग्लास है। तो ये हैंडलिंग की वजह से हुआ।
इसके पीछे का रीज़न था हैंडलिंग, यानी कि हमने इसको केयर नहीं किया, इसको ठीक से हैंडल नहीं किया, हमने देखा नहीं गिलास के अंदर कुछ चीज़ गिरी हुई है, ठीक है, तो ये हैंडलिंग में आता है। उसी तरीके से मेटल भी आता है। अगर आप देखें फो फोक और स्पून मैंने यहाँ पर दिखाई हुई है। फोक और स्पून क्या है, अगर कोई खा रहा है और फोक या स्पून का टुकड़ा खाने के अंदर चला गया और उसने वो खा लिया तो वो भी एक तरीके का हैजार्ड है, उससे इंसान को फूड पॉइजनिंग हो सकती है, बीमार हो सकता है। उसी तरीके से हेयर यानी कि बाल भी होता है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि बाल कैसे हैजार्ड बन सकता है, अगर कोई एक इंसान बाल खा ले खाने में तो वो हैजार्ड कैसे हो सकता है, वो एक प्रॉब्लम कैसे हो सकती है। अब वो प्रॉब्लम Physical hazard में है, वो बायोलॉजिकल या फिर Chemical hazard में नहीं है, वो Physical hazard में है। और Physical hazard में एक नेचुरली होता है जो नेचुरली प्रेजेंट है, और दूसरा एक हैंडलिंग। तो ये हैंडलिंग में डाला गया है, ये Food safety हैंडलिंग में डाला हुआ है कि आप जब भी काम करते हैं तो अपने जो बाल हैं उनको आप कवर करके रखिए, बिकॉज़ ये भी एक तरीके की हैज़ार्ड ही है, ये Physical hazard में आती है। आपको जब खाना आप बनाते हैं कुछ चीज़ें आपको नेचुरली उसके अंदर मिलती हैं जो आपको देखनी है, तो ये चीज़ जो है वो नेचुरली भी होती है और ये चीज़ें होती हैं जो आपको हैंडल करनी है, ठीक है, हैंडल विथ केयर, तो ये हैंडलिंग में आ जाता है। अब तीन तरीके के मैंने आपको ये बता दिया है किस किस तरीके से खाना ख़राब होता है, और आई थिंक आपको कोई इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। और अगर इसके बाद भी अगर कोई टॉपिक रह गया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं दोबारा से एक वीडियो बना दूंगा उसके ऊपर, थोड़ा और एक्सप्लेन कर देंगे उसको, ठीक है। और बाकी इससे पहले मैंने हैज़अप की क्लास भी डाली है, अगर आप इस क्लास को देख रहे हैं तो इससे पहले आप हैज़अप की भी ज़रूर देखें, ठीक है। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.